कैसे हैं आप? उम्मीद है आपकी तैयारी अच्छी चल रही होगी। आज हमारा एक नया विषय है और आज हम व्याकरण की ओर बढ़ते हैं, वर्ण व्यवस्था, जिसमें उच्चारण और वर्तनी भी शामिल है। वर्ण व्यवस्था का हमारे हिंदी व्याकरण में बहुत ही विशेष महत्व है और इससे संबंधित दो चार प्रश्न आते हैं। उम्मीद है कि आपको ये टॉपिक पसंद आएगा और इस टॉपिक को ध्यान से देखें, वीडियो शुरू से अंत तक देखें, क्योंकि बीच बीच में जो ना कई बार कुछ छोटी छोटी चीज़ें होती है जिसको विस्तारपूर्वक समझाया जाता है। और पसंद आती है तो लाइक करें, शेयर करें और जो नए बंधु आए हैं वो सब्सक्राइब भी अवश्य करें। तो चलिए बढ़ते हैं इसकी तरफ, वर्ण, उच्चारण और वर्तनी। सबसे पहले वर्ण व्यवस्था की बात कर लें, या यूँ कहें कि आज हम जो ना मूलभूत चीज़ें जो बिल्कुल शुरुआत से हिंदी हमारी शुरू होती है, जिसकी एक व्यवस्था है वर्णों की, जिसको हम जो ना वो लिपि कहते हैं, लिखित चिन्हों को ही लिपि कहते हैं। पीछे हमने पढ़ा था हिंदी उसके वाले पूरे चैप्टर में। तो वर्ण है क्या, किसको कहते हैं वर्ण? यदि वर्ण को हम लें तो वर्ण की परिभाषा की बात करते हैं हम यहाँ पे। वर्ण भाषिक ध्वनियों के लिखित रूप को ही कहते हैं, अर्थात जो लिपि चिन्ह है वही वर्ण कहलाते हैं। हिंदी में इन्हीं वर्णों को अक्षर भी कहते हैं और इन्हीं वर्णों के व्यवस्थित समूह को वर्णमाला कहते हैं। यानी कि एक व्यवस्थित समुदाय है, उसी समुदाय को हम वर्णमाला कहते हैं। जब स्टार्टिंग में पढ़ता है बच्चा जो हिंदी भाषी होता है उसको ए आ ई ई उ ऊ ए ऐ ये सिखाते हैं। ये हमारी वर्ण व्यवस्था यही है। अब हिंदी की जो वर्ण व्यवस्था है उसको तीन भागों में बांटा गया है। ध्यान रखना ये न बच्चों क्या है कि वर्ण व्यवस्था में संयुक्त वर्ण शामिल नहीं है, तो इसलिए मैं तीन व्यवस्था में तीन भागों में कह रही हूँ, चार में नहीं कह रही, कभी ये डाउट आ जाए। और ये जो दे रखा है ना हिंदी में वर्णों की संख्या पैंतालीस है। इस पैंतालीस में क्या क्या शामिल है एक बार वो देख लेते हैं हम। ये देखिए, ए आ ई ई उ ऊ री ए ऐ ओ औ अंग अ है। ये जो है सारे हमारे तेरह वर्ण है। ये इनमें इनको दो भागों में बांट रखा है। पहला तो जो है हमारा ग्यारह तो स्वर है और प्लस दो जो है हमारे अंत वाले अंग और है वो स्वरों की श्रेणी में नहीं आते, वो है अयोगवाह है, ठीक है। उसके बाद फिर हमारे पच्चीस तो स्पर्श व्यंजन है, क से लेके मैं तक, और ती चार हमारे अंत्यस्थ है और चार हमारे ऊष्म है। श श है को भी उसमें में ले लेंगे, अगर बहुत गहराइयों से जाएंगे तो है को फिर आगे हम अलग करेंगे। तो ये देखिए, ये य र ल व ये तो अंत्यस्थ है, अंदर से निकलते हैं। श स स ये जो है हमारे है ये ऊष्म है, ऊष्मा के साथ बाहर निकलते हैं। और क से लेकर और यहाँ तक है जो है हमारा मैं तक जो है, इनको हम स्पर्श व्यंजन कहते हैं। इसको भी आगे हम एक और श्रेणी में बांटेंगे। तो इस प्रकार इन वर्णों की सारी मिला के पैंतालीस की बजाय यहाँ पे हम इसको छियालीस करेंगे, क्योंकि री भी हमारी वर्णमाला का भाग है।
कुछ किताबों में आपने ऐसा पढ़ा होगा, री जो है इसको स्वर है, वर्णमाला में एक स्वर है, स्वर है बिल्कुल है शामिल है, स्वर हमारे ग्यारह तभी तो बनेंगे। तो पैंतालीस की बजाय जो है ना हम यहाँ करेंगे मूल वर्णों की संख्या छियालीस है। और अगर मूल ना पूछा जाए, आपसे सीधा पूछा जाए वर्णों की संख्या कितनी है, तो छियालीस प्लस दो अड़तालीस आएगा। ये ये ध्यान रखना है हमने। अगर मूल पूछा जाए तो छियालीस है, सामान्य पूछा जाए तो अड़तालीस है। अड़तालीस क्या है? दो वर्ण हमारी वर्णमाला में जो है ढ और ढ, ये क्या है? ये अधिक वर्ण है। ये देखिए, ये आपकी टैट है ड ड वाली श्रेणी में आगे लिखे मिलेंगे हर एक वर्णमाला में, तो ये भी वर्णमाला का एक भाग बन गए हैं। तो मूल की बात आती तो छियालीस होते हैं, अन्यथा अड़तालीस होते हैं। अब अड़तालीस में कौन से हैं? ग्यारह तो स्वर हो गए, दो हमारे ये जो दो है अंग और अह, इसको हम कहते हैं अयोगवाह है, ठीक है। और बाकी जो हमारे है व्यंजन है। अब स्वर और व्यंजनों में क्या अंतर है आगे देख लेते हैं इसके। देखिए, हिंदी में ए ड ढ और अंग्रेजी में आगत आ ध्वनियाँ भी प्रचलित है। आ ध्वनियाँ तो आगत है और ए जो है ये तो हमारा है ही, इसका ए ऊपर लगा के नहीं, ये तो इंग्लिश का ही बन जाता है ये और ये। लेकिन ये दोनों जो पार्ट है ये हमारी वर्णमाला का पार्ट बन गए हैं ये दोनों। अंग अह से भिन्न है, ड ढ ढ ढ से भिन्न है, इसी प्रकार आ आ से भिन्न है, ध्वनि है। यानी कि ये तो हम जानते ही हैं, ये तो अलग अलग ध्वनियाँ हैं। जैसे डॉक्टर लिखते हैं डॉ डॉ, ना तो ओ लिखते ना आ लिखते, तो ये हिंदी में प्रचलित है, लेकिन हिंदी वर्णमाला का भाग ये नहीं है। वास्तव में इन ध्वनियों में जो है हिंदी वर्णमाला में सम्मिलित किया जाना चाहिए, यानी कि चाहिए है नहीं है, ये ध्यान देना। हिंदी में वर्णों की संख्या पचास हो जाती है, इनको मिला के पचास हम नहीं करेंगे हिंदी में संख्या, इनको मिला के नहीं करेंगे हम, ये ध्यान देना। अगर आपकी हमारी दी जाए कि संयुक्त वर्णों के साथ हिंदी वर्णमाला में कितने वर्ण हैं, तो हमारे अड़तालीस तो ये हो गए और चार संयुक्त वर्ण आ गए। इनको मिला के अगर संयुक्त वर्णों के साथ वर्णमाला पूछी जाए तो बावन वर्ण होते हैं हमारे। कितने होते हैं? बावन। ये जो है आ, ये हमारी वर्णमाला ने अभी स्वीकार नहीं की है, इसलिए हम इनका प्रयोग यहाँ नहीं करेंगे। उसके बाद अगला देख लीजिए आगे क्या है। अब हिंदी को जो है तीन वर्णमाला को तीन भागों में मैंने अभी बताया आपको बांटा गया है। पहला स्वर, दूसरा अंत अयोगवाह है और तीसरा अंत्यस्थ। तो ना तीसरा जो है वो व्यंजन है, सॉरी। अब स्वर की बात कर लेते हैं। सबसे पहले स्वर क्या होता है? स्वर ग्यारह है। ग्यारह स्वरों को भी तीन दो भागों में बांटा गया, एक मूल स्वर और दूसरे जो है ना संधि स्वर या संयुक्त स्वर। और मूल स्वर में क्या होते हैं देखिए, जिन स्वरों के उच्चारण में हवा मुख विवर से अबाध गति से निकलती है, यानी कि कोई रुकावट नहीं होती और उनको निकलने में जो है किसी की सहायता नहीं लेनी पड़ती, यानी कि बिल्कुल बिना किसी रुकावट के। जैसे हम अ बोलते हैं बिल्कुल निकलता है, आ ई उ ए, ऐसे कुछ नहीं है। जैसे कै बोलते हैं क अब देखिए बिना अंदर रुक गया हमारा, और जब क ए मिलाएंगे तभी सामान्यतः बाहर आएगी। तो मूल स्वर दो प्रकार के होते हैं, ई उ री, ये मूल स्वर है। ये आप बहुत अच्छे से नोट कर लो इसको, क्योंकि बहुत बार पूछे जाते हैं कि मूल स्वर कौन कौन से हैं। ए ई उ री। आगे जो दूसरे स्वर बन रहे हैं वो इन्हीं से मिला मिला के बन रहे हैं। संधि की अगर आपने वीडियो देखी होगी तो मैंने इनको मिला मिला के आपको बताए हैं। ए ई को मिलके ए बनेगा, और जो है ना ई ए उ को मिलके उ बनेगा, ये मिला मिला के हमने वहाँ बनाए थे, वही नियम है इनको बनने का। उसके बाद अगला है हमारा संधि स्वर या संयुक्त स्वर कौन कौन से होते हैं। जैसे देखिए ए ए मिलके आ बना हमारा, ई ई मिलके बड़ी ई मिली, दोनों उ मिलके बड़ा उ मिला, ये यानी कि मिल मिल के बने तो आ ई उ, ये क्या हो गए, संयुक्त स्वर हो गए। इसी प्रकार ए और ई मिलके ए बना, ए और ए मिलके ऐ बना, ये हमारे क्या हो गए, ये भी संयुक्त स्वर हो गए। तो इस प्रकार इनको क्या कहेंगे हमें, ये मिल मिल के बने। इसी प्रकार ओ और औ बनेगा अगला। अब देखिए ओ और औ भी कैसे बनाया हमने, ए और ई मिलके ए बन गया, ए और ए मिलके ऐ बन गया, ए और उ मिलके औ बना और ए और ओ मिलके औ बना। तो आपने देखा दो दो मिल मिल के स्वर बने हैं, तो इसलिए मूल जो है हमारे कितने हैं, चार है, बाकी सारे क्या है, संयुक्त स्वर कहलाते हैं वो। तो इस प्रकार एक और था, संस्कृत से आया था हिंदी में, तो इसका प्रयोग अब नहीं है, खत्म कर दिया गया है। जो हमारी वर्तनी जो सुधार होते हैं उनके अनुसार उसको कहते थे प्लूत स्वर। अब देखिए जिनको बोलने में कम समय लगे उनको तो क्या कहते हैं, ह्रस्व कहते हैं, और जिनको ह्रस्व से दुगना समय लगे उसको दीर्घ कहते हैं, और जिसमें जो है ना ह्रस्व से तिगुना समय लगे उसको क्या कहते हैं, प्लूत स्वर कहते हैं। ये क्या था, राम ओम, जैसे ओम का उच्चारण अब आजकल जैसे हम ओम ऐसे लिखते हैं, पहले जो है ना ओम ऐसे लिखते थे इस तरह, इसको कहते थे, इनको प्लूत कहते थे, लेकिन हिंदी में अब इसका प्रयोग नहीं होता। तो हिंदी में यदि हम बात करें तो व्यंजनों की संख्या इस समय दो ना, इसकी वर्णमाला को जो है ना स्वर और व्यंजन, और इसी प्रकार स्वरों को फिर आगे दो दीर्घ और ह्रस्व में बांटा गया है। प्लूत जो है उसका प्रयोग हिंदी में नहीं होता, ये ध्यान देना है हमने, ठीक है। उसके बाद आगे बढ़ते हैं। अब देखिए स्वरों का उच्चारण क्या है। स्वरों का उच्चारण ध्यान से करना है, व्यंजनों का उच्चारण तो समझ आ जाता है, स्वरों के में कई बार हम पजल हो जाते हैं और अक्सर पेपर में इसी प्रकार की बात पूछी जाती है। स्वरों का उच्चारण, उच्चारण स्थान की दृष्टि से स्वरों को तीन भागों में बांटा गया है। कितने भागों में? तीन भागों में बांटा गया है, जो इस प्रकार है। सबसे हम जीभ का, जीभ की स्थिति लेंगे, जीभ के अनुसार जीभ का अग्र भाग, जिसको अग्र भाग से जहाँ जो स्वर उच्चारित होते हैं उसको अग्र स्वर कहते हैं। जैसे इसमें यहाँ पर देखिए अग्र स्वर जैसे ई ई ए ऐ, ये जो है हमारे क्या है, छोटी बड़ी ए आई, ये थोड़ा सा कहीं ना कहीं टच होता है, ज़्यादा नहीं होता, इसीलिए मैंने कहा आपको स्वरों को ध्यान से देखना है। ई वर्ग और ए वर्ग जो है वो अग्र भाग से होता, उच्चारित होते हैं। अब जीभ का दूसरा भाग है मध्य स्वर, यानी कि मध्य भाग से उच्चारित होते हैं। मध्य भाग थोड़ा सा कंपन करेगा, उठेगा, और उसको क्या कहते हैं हम, ए कहते हैं।
तीसरा है हमारा पश्च, यानी कि पिछले भाग से, जीभ के जो पिछले भाग से जो स्वर उच्चारित होते हैं उसको पश्च स्वर कहते हैं। ये इसमें क्या है, आ, ये देखिए पीछे से निकल के आता है, पिछला भाग थोड़ा सा उठेगा, उ, ओ, औ, ये जो है हमारे पिछले भाग से, आ वर्ग, उ वर्ग, ओ वर्ग, ये हमारे पिछले भाग से उच्चारित होता है। इसको हम क्या कहेंगे, ओ, औ, आ। ये मुख खुल जाएगा और ये जो है ना पिछला भाग जो हमारा थोड़ा सा उठेगा, तो इसको हम कहेंगे पश्च भाग। आगे फिर हम इसको भी दो भागों में बांटते हैं, एक संवृत और एक विवृत। संवृत क्या होता है, जिसको मुख खुलने के दृष्टिकोण से, अब एक बार इसी को पढ़ लेते हैं, आ, उ, ओ, औ, ये जो है पश्च है। इसके अतिरिक्त अंग और अह ध्वनियां, ये न तो स्वर है और न ही व्यंजन है। ये क्या है, मैंने अभी आपको बताया, किशोरी दास वाजपेयी ने इन्हें अयोगवाह कहा है। ये अयोगवाह कहने वाले का नाम भी है। ये जो ना लिपि सुधार के बहुत बड़े वैज्ञानिक अलग अलग हुए हैं, तो किशोरी दास वाजपेयी जो थे उन्होंने इनको सबसे पहले नाम दिया अयोगवाह है, क्योंकि वे बिना किसी के योग किए ही अर्थ वहन करते हैं, उसमें कोई योग नहीं। हिंदी वर्णमाला में इनका स्थान स्वरों के बाद और व्यंजनों से पहले आता है। इसको हम क्या कहते हैं, हमारे कौन कौन से थे अयोगवाह है, कई बार पेपर में पूछ लिया जाता है। अंग और अह जो है वो क्या है, अयोगवाह है। ठीक है, उसके बाद अगर आगे बढ़िए, देखिए बच्चों व्यंजन क्या है, व्यंजन किसे कहते हैं। जिन ध्वनियों के उच्चारण में, यानी कि जो ध्वनियां होती हमारी, जिनका उच्चारण करते समय मुख विवर से अबाध गति से वायु नहीं निकलती। जब मैं स्वरों को समझा रही थी तब ये बात कही थी मैंने। उसमें क्या है, पूर्ण या अपूर्ण अवरोध होता है, या तो थोड़ा सा अवरोध होता है या बहुत ज्यादा अवरोध होता है, वो क्या कहलाते हैं, व्यंजन कहलाते हैं। दूसरे शब्दों में यदि कहें तो वे ध्वनियां जो बिना किसी की सहायता से उच्चारित नहीं होती या बिना स्वरों की सहायता से उच्चारित नहीं होती, उन्हें हम क्या कहते हैं, व्यंजन कहते हैं। जैसे क, क, स्वर का उच्चारण आ गया, आराम से निकलेगी। क, रुकावट आई बीच में, ये देखिए, तो इसी को क्या कहेंगे हम, व्यंजन कहेंगे। अब व्यंजन जो है उनको सबसे पहले हम, मैंने आपको पहले भी ये बात हमने की थी, उनको हम तीन भागों में बांटते हैं मुख्य तौर पर। स्पर्श, देखिए स्पर्श व्यंजन, अंतस्थ व्यंजन और ऊष्म व्यंजन। ये स्पर्श के आगे अनुनासिक को यहाँ थोड़ा सा अलग करके लिखा गया ताकि आप इस बात को समझ पाओ। अब कैसे मैं तक जो होते हैं वो अनुनासिक एक अलग श्रेणी में चला जाता है। स्पर्श की दृष्टि से हम इसको कितने भागों में बांटेंगे, तीन भागों से। अब ये देखिए स्पर्श व्यंजन है हमारा, अंत्यस्थ है और उसमें है हवा जो मुख से बाहर। अब स्पर्श में क्या होता है, कैसे लेके मैं तक, कैसे लेके मैं तक, इसमें उत्क्षिप्त वर्ण जो है, जो हमारे जिनकी मैंने पहले बात की थी, ढ और ड, वो जो है वो भी इसी में आ जाएंगे, यानी कि पच्चीस प्लस दो सताईस हो गए कुल, वैसे मूल पच्चीस है।
अब ये हमारे किसी जीव के किसी न किसी भाग को स्पर्श करके निकलते हैं, इसलिए इसको स्पर्श व्यंजन कहते हैं। और इनका उच्चारण स्थान भी हम बड़े आसानी से ढूंढ लेते हैं कि क्या उच्चारण स्थान है इनका। अंत्यस्थ क्या होते हैं, जो अंदर से निकलते हैं बाहर, य र ल व, ये अंदर से आएंगे, किसी चीज को बहुत हल्का सा टच करेंगे, जैसे स्वर टच कर रहे थे वैसे किसी को टच नहीं करते हैं, इसलिए इनको अंदर से निकलने वाले वर्ण कहते हैं। उसमें क्या होते हैं, एक झटके के साथ जो है ना उष्मा यानी कि हवा बाहर निकलती है, श श श है, तो इसको हम ऊष्म कहते हैं। वैसे ऊष्म को है ना अलग करके देखे, जैसे यहाँ अनुनासिक कर दिया है तो हमारा ऊष्म जो है वो स्वर यंत्री कहलाता है, लेकिन यहाँ इस श्रेणी में रखते हैं तब ये हमारा ऊष्म के साथ ही आता है। तो इस प्रकार हमने व्यंजनों का विभाजन किया। अब आगे देख लीजिए अगला क्या है, उत्क्षिप्त व्यंजन कौन से हैं, जिसका जिक्र मैंने अभी कई बार किया है। उत्क्षिप्त व्यंजन किसे कहते हैं, जीवा की उल्टी हुई नोक तालु को छूकर झटके से जब हट जाती है उन्हें उत्क्षिप्त व्यंजन कहते हैं, जैसे ड ढ। अब इनका प्रयोग भी जो है ना अलग अलग होता है, हिंदी वर्णमाला में इनका पूर्ण रूप से प्रयोग है, इसलिए वर्णमाला का हिस्सा बन गए हैं। संयुक्त व्यंजन, जिन व्यंजनों के उच्चारण में अन्य व्यंजनों की सहायता ली, लेनी पड़ती है संयुक्त व्यंजन कहलाते हैं। ये भी देख लो आप, जैसे अब यहाँ पर क्या है, क, जैसे यहाँ पर देखिए क प्लस, ये तो एक है ना उच्चारण की दृष्टि से ऐसे बोला जाता है अक्ष, ये इसका ये विग्रह जो कर रखा है ये आप इसको मत कवर कर लेना कभी यूं कहो यही है, ये यहाँ किया हुआ देखिए क के नीचे हलंत और फिर प्लस है, और इसको और भी अगर तोड़े तो ऐसे भी आ सकता है, क के नीचे हलंत प्लस है प्लस ए, ऐसे करके है ये पूरा, इन दोनों के नीचे हलंत है, इनके संयोग से बना है दो व्यंजन और एक स्वर के संयोग से क्या बना है, अक्षय बना है, ये देखिए। उसके बाद तरह, ये भी वही आएगा, तय नीचे हलंत प्लस र नीचे हलंत प्लस ए, ये त्रय हमारा ऐसे बन जाएगा। इसी प्रकार हमारा जय जो है वो कैसे बना है, ये यहाँ पे थोड़ा सा ठीक नहीं कर रखा, ये बीच का एक वर्ण रह गया शायद। जय जो है हमारा कैसे बनेगा, जय हलंत प्लस ई प्लस हलंत प्लस ए, इस प्रकार करके हमारा ये बनेगा। यहाँ पर ये ये और आएगा इस जय के बाद। इसी प्रकार श्रय हमारा श प्लस र नीचे हलंत प्लस ए, इनसे बना है। तो ये जो चार है हमारे अक्षय, त्रय, गै, जय जिसका सही उच्चारण है, और श्रय, ये इनको संयुक्त व्यंजन कहते हैं या संयुक्त वर्ण कहते हैं इनको। तो ये इस प्रकार तो हमारी वर्णमाला थी, उसका हमने यहाँ पर थोड़ा जिक्र किया। उसके बाद व्यंजनों का उच्चारण स्थान देख लेते हैं हम। उच्चारण स्थान की दृष्टि से व्यंजनों को कहाँ कहाँ रखते हैं हम। अब उच्चारण स्थान की यदि बात करें तो देखिए, सबसे पहले उच्चारण स्थान की दृष्टि से हिंदी व्यंजनों को आठ वर्गों में बांटा गया है। आठ वर्ग कौन से हैं? आप है ना नीचे गले से शुरू हो जाओ, यानी कि जो मुख को जो है अपने अपने ही मुख को बीच में रखो और पीछे से शुरू हो जाओ बिल्कुल अंत से। अब कंठ्य व्यंजन जो है बिल्कुल अंत से निकलते हैं और आप वर्णमाला को शुरुआत से ले लो। जो कह सीधे सीधे तो ऐसे करो, फिर ज़्यादा डिटेल आगे करेंगे इसकी। क ख ग घ ड, कवर्ग जो है वो पूरा कंठे से निकलता है। उसके बाद तालव्य व्यंजन यानी कि तालु को हमारी जीभ टच करती है, जो ऊपर बिल्कुल चोटी में जो गोल गोल सा भाग होता है उसको टच करती है। तो चवर्ग जो है हमारा सारा उसमें आएगा, च छ ज झ य। अब ये चवर्ग के साथ साथ श और य, ये व्यंजन भी हमारे जो एक था उसमें था, उसमें का पहला और एक हमारा किसका, अंत्यस्थ का पहला, तो दोनों के पहले पहले भी यहाँ आ गए य और श। यस, तालु के साथ क्या जुड़ा हुआ है, यस जुड़ा हुआ है। ये ट्रिक ऐसे करके कर सकते हो। तालु जो है यानी कि हमारी आवाज़ हमें क्या दिलाती है, चारों ओर हमारी ख्याति और जो बुराई होती है हमारे बोलने के बाद, तो तालव्य जो है वो जितना सेंसिटिव पार्ट है उसको यह और स, यानी कि यह को पहले ले आओ, स को बाद में ले जाओ, क्योंकि अंत्यस्थ पहले आता है और उसमें बाद में आता है, तो इसको तालव्य के साथ क्या जुड़ गया, यस जुड़ गया, यानी कि ये भी वहीं से आते हैं। अब मूर्धन्य व्यंजन की मूर्धन्य क्या होते हैं, जो हमारे देखिए थोड़े से तालु से आगे नीचे की तरफ बाहर की तरफ निकलोगे, लाइन लाइन सी होती है हमारी जीभ के दांतों के ऊपर, उन लाइनों को ही मूर्धन्य कहते हैं। जब हमारी जीभ उनको टच करती है तो मूर्धन्य होते हैं। तो अगला वर्ग कौन सा, टवर्ग। जो टवर्ग जो सारा है वो हमारा किसके साथ आ जाता है, वो मूर्धन्य के साथ आ जाता है। ट ठ ड बोल के देखिए, जीभ का अगर भाग लगेगा वहां पे। उसके बाद आता है हमारा चौथा दंत व्यंजन। दंत से यानी कि दंत के मूल भाग से लगेंगे, अगर भाग से नहीं लगेंगे। अब टवर्ग के बाद अगला वर्ग कौन सा है, तवर्ग। त थ द ध और स। सामान्य जो स होता है वो भी इसी में आएगा, उसमें का स वो कहाँ लगता है, दंत मूल में लगता है। उसके बाद अगला देख लीजिए, अगला क्या है, जो अगले में जो है ओष्ठ है। अब क्या रह गया था हमारा, पवर्ग रह गया था। जो कैसे मैं तक की बात कर रहे थे ना, उसमें पवर्ग रह गया था हमारा। पवर्ग है ये ओष्ठ में आएगा, क्योंकि बाहर की तरफ निकलेंगे तो दंत के बाद फिर क्या आता है हमारा, ओष्ठ आता है। प फ ब भ, दोनों होठ आपस में ऐसे ऐसे मिलते हैं, तो इन व्यंजनों को हम ओष्ठ व्यंजन कहते हैं। स्पर्श की दृष्टि से ये था हमारा। उसके बाद इनको जो है ना, इन्हीं व्यंजनों को और डिटेल में थोड़ा सा यदि हम करें तो इनको आगे थोड़ा बांटा गया है। जैसे दंतोष्ठ की बात होती है, दंतोष्ठ व्यंजन कौन से होते हैं, दंत का थोड़ा सा अगर भाग लगे, मूल नहीं अगर लगेगा, अगर लगेगा और ओ, आ, ओठ भी थोड़े से टच हो गए, तो उनको हम दंतोष्ठ व्यंजन कहते हैं। अब ये देखिए दंतोष्ठ व्यंजन में क्या है, वह, आप देखिए वह हमारे दांत का अगर भाग और हमारे थोड़े से हल्के से ओठ मिले, उसको हमने इसलिए दंतोष्ठ नाम दिया। वत्सर्य व्यंजन क्या होता है, यानी कि मसूढ़ों, वत्सर्य यानी कि बिल्कुल मसूढ़ों के स्पर्श से जो है जो व्यंजन निकलता है, जहाँ मसूढ़ों में जो है हमारी जीभ टच होती है, उसको हम क्या कहते हैं, वत्सर्य व्यंजन कहते हैं। जैसे न र ल, आप देखिए बिल्कुल दांत के जो जहाँ दांत शुरू होता है वहाँ लगेगी ये, इसको वत्सन या दंत मूल भी बोलते हैं इसको, न र ल। जब आप ये वर्ण बोलते हो तो आपकी वहीं लगती है जीभ।
स्वर यंत्र या काकल्य व्यंजन कहते हैं, ये मैंने पहले भी बात की थी इसकी। काकल्य या स्वर यंत्र यानी कि कहते हैं अंदर से निकल के आता है, स्वर यंत्री कंपन होती है उसमें, इसलिए उसको काकल यानी कि जो हमारे बीच में जो वो एक होता है ना आवाज ध्वनि जो बोलते हैं, वो एक नीचे लटका हुआ, उसमें कंपन उत्पन्न होती है, इसलिए इसको कहते हैं स्वर यंत्री व्यंजन। और ये है हमारा है, ये ज़्यादा डिटेल वाली बात होगी हमारी। तो दोस्तों इस प्रकार जो है हमारा व्यंजन का उच्चारण स्थान की बात हुई। अब जो है ना व्यंजन जो है, कुछ व्यंजन ऐसे होते हैं जो हम बिना जो ना श्वास, एक तो होते श्वास की मात्रा के आधार पर भी हम थोड़ा सा देख लेते हैं व्यंजनों को। अल्प प्राण और महाप्राण किसको कहते हैं, जिसमें श्वास थोड़ी निकलती है, वायु कम बाहर निकलती है, उसे तो हम कहते हैं अल्प प्राण, और जिसमें वायु ज़्यादा निकलती है उसको कहते हैं महाप्राण। यहाँ दिया हुआ ये लिख लिखा नहीं गया, लेकिन एक बार थोड़ा समझ लो, क्योंकि कई बार अल्प प्राण और महाप्राण आ जाते हैं। तो अल्प प्राण व्यंजन क्या होते हैं, जो देखिए आप जिन प्रत्येक व्यंजन के जो प्रत्येक वर्ग होते हैं उसका पहला, तीसरा और पांचवा, ये जो वर्ण होते हैं ये किसकी श्रेणी में आते हैं, और इसके अलावा अंत्यस्थ यानी कि य, र, ल और व, ये सारे व्यंजन जो होते हैं वो आते हैं अल्प प्राण में, उसको कहते हैं हम अल्प प्राण, ठीक है। और इसके अलावा जो भी जितने भी व्यंजन बच जाते हैं वो किस में आएंगे, वो महाप्राण में आएंगे। तो अल्प प्राण और महाप्राण, प्राण मतलब वायु यानी कि सांस, जब सांस थोड़ी बाहर निकलती है तो अल्प प्राण होता है, ज़्यादा निकलती है तो महाप्राण होता है, ठीक है। अब एक चीज ध्यान रखनी है आपने अल्प प्राण और महाप्राण में, जो आगत यानी कि उत्क्षिप्त व्यंजन है ना, ढ और ड, ड तो चला जाता है, ये तो अल्प प्राण में चला जाएगा, और जो ढ है हमारा जिसका जो है ना ऐसे ये लिखते हैं हम नीचे बिंदी लगा के, ये महाप्राण में चला जाएगा, ये ध्यान देना आपने, क्योंकि तीसरा वर्ण ये अपने वर्ण के साथ जाएगा जो मूल हमारा क ख न ट ठ ड है, और ये अपने वाले के साथ जाएगा, ये अलग अलग हो जाते हैं दोनों। तो, तो इसके अलावा बाकी चीज़ आपको स्पष्ट हो गई होगी। उसके बाद एक और है इसका, वो होता है घोष और अघोष, घोष और सघोष कहते हैं जिसको, या सघोष और अघोष भी कहते हैं। घोष कई बार ये जो ना सामान्य हिंदी में पूछ लिया जाता है, एक तो है घोष और एक है अघोष, ठीक है। ये आते हैं हमारे जिन व्यंजनों के उच्चारण में स्वरतंत्रियों में कंपन होता है, यानी कि स्वरतंत्री जब हमारी कंपित होती है तो उसको हम कहते हैं घोष, यानी कि सघोष या घोष कहते हैं उसको, जब कंपन उत्पन्न होता है। घोष मतलब कंपना, आप ये मान लो जो कुछ वर्ण ऐसे होते हैं जो बोलते हैं हम अंदर कंपन उत्पन्न होता है, उसमें वही आ जाएंगे हमारे तीसरा चौथा पांचवा वर्ण, यानी कि तीसरा चौथा पांचवा जो अल्प प्राण में लिए थे हमने, और अंत्यस्थ, ये सारे जो है हमारे यानी कि रह रह जो अल्प प्राण में थे वो सारे क्या आ जाएंगे, घोष में आ जाएंगे, और जो महाप्राण में थे वो किस में आ जाएंगे, अघोष में आ जाएंगे। तो इसको आपको याद रखना है। एक चीज और है इंपॉर्टेंट यहाँ ये और बता देती हूँ, क्या जिन वर्णों के उच्चारण में हमारी जीभ रगड़ के साथ जो है वो निकालती हैं, उनको ऊष्म के साथ साथ एक और भी कहते हैं, संघर्षी व्यंजन कहते हैं। ऊष्म तो आप सारे जानते हैं, जो हमारे तीनों स है ना, जो स स और स, ये जो है हमारे और है, एक बार इसमें ये भी ले लेते हैं। इनको क्या कहते हैं आप उसमें तो सारे जानते हो, लेकिन इसके अलावा इनका एक और नाम है और वो नाम है इनका संघर्षी व्यंजन। तो उम्मीद है ये चीज़ स्पष्ट हो गई होगी आपको। उसके अलावा जो है और भी अगर ले तो नासिक्य और निर्नुनासिक्य होता है। नासिक्य व्यंजन जो होते हैं, एक तो हमारे नासिक्य होते हैं, यानी कि नाक से जिसकी हवा बाहर निकलती हो उनको तो नासिक नासिक्य कहते हैं। और एक होते हैं हमारे इसमें निर्नु निर्नुनासिक, ठीक है। अब निर्नुनासिक क्या होते हैं, जिसमें पांचवें व्यंजन को छोड़कर सारे क्या है निर्नुनासिक है, और प्रत्येक वर्ग का पांचवा वर्ण है, उसको हम क्या कहते हैं, नासिक के वर्ण कहते हैं। अब एक चीज और यहाँ पे थोड़ी सी बता देती हूँ आपको, वो क्या है, कई बार है ना अनुनासिक और नासिक में भी जो है ना हम दिक्कत आ जाती है। जो नासिक के या के, क्या होते हैं, वो होते हैं जो सिर्फ नाक से हवा बाहर निकलती है, जिसमें ये बिंदु लगता है। और एक होते हैं अनुनासिक, अनु मतलब मुख और नासिक मतलब नासिक, जो चंद्र बिंदु वाले होते हैं जिससे हवा मुख और नाक दोनों से बाहर निकलती है, उसको क्या कहते हैं, अनुनासिक कहते हैं। और तीसरा होता है निर्नुनासिक। निर्नुनासिक क्या होता है, यानी कि हवा सिर्फ मुंह से बाहर निकलती है और जिसमें नाक का प्रयोग नहीं होता, उसको निर्नुनासिक कहते हैं। उम्मीद आपको ये सारी चीज़ समझ आ गई होगी और ये विषय भी आपको बड़ा रोचक और अच्छा लगा होगा। अब अगला देख लीजिए, इसका अगला पार्ट है हमारा। इससे पहले कि हम आगे बढ़े एक बात फिर कहूँगी कि वीडियो को ध्यान से देखिए, इसमें बहुत सारी चीज़ें ऐसी है जो यहाँ मैंने लिखी नहीं है, लेकिन मैंने यहाँ एक्सप्लेन करके समझाई है। और अगर आप इसको पूरी को नहीं देखोगे तो क्या होगा, वो चीज़ें आपकी छूट जाएगी और वो समझ नहीं आएगी। यहाँ पर लगभग लगभग तीन पार्ट मैंने लिख के आपको समझाए हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़े, क्या है अगला हमारा, इसी का है वर्ण का ही वर्तनी। वर्तनी विचार बहुत आता है। पिछले पेपर में जो टीजीटी का पेपर था उसमें वर्तनी से संबंधित कम से कम तीन से चार प्रश्न आए हुए थे। अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो फिर वही कहूँगी, शेयर ज़रूर कर दीजिए, इसको लाइक भी करें और जो नए मित्र, नए बंधु, नए बच्चे जो भी है वो उसको सब्सक्राइब करें। वर्तनी पार्ट बहुत बड़ा है, यहाँ थोड़ा सा समेटने की कोशिश की है थोड़ा छोटे में इसको। किसी भी भाषा में शब्दों की ध्वनियों को जिस क्रम में या जिस रूप में उच्चारित किया जाता है और उसी क्रम में उस रूप में उसकी लेखन की रीति को क्या कहते हैं, यानी कि जो लिखने का जो उसका तरीका है या लिखने के लिए जो वर्ण प्रयोग होते हैं उसको हम क्या कहते हैं, वर्तनी।
जैसा बोलो वैसा लिखो, सही वर्तनी तो वो होती है जैसे कि हमारी हिंदी में है। इसीलिए हिंदी की वर्तनी को क्या कहते हैं, हिंदी भाषा को क्या कहते हैं, वैज्ञानिक भाषा कहते हैं, क्योंकि जो बोलते हैं हम वही लिखते हैं। अब अंग्रेजी भाषा को लंगड़ी भाषा क्यों कहते हैं, क्योंकि अंग्रेजी में जो सी वर्ण, मान लो सी दे दिया, यो क भी आ जाएगा, स भी आ जाएगा, च भी आ जाएगा, हिंदी में ऐसा नहीं है। तो इसलिए हम हिंदी की जो उच्चारित होता है वही लिखा जाता है। हिंदी की वर्तनी जो है एक वैज्ञानिक रूप है हिंदी भाषा का, इस क्योंकि हम जो बोलते हैं वही लिखते हैं। इस प्रकार जो शुद्ध उच्चारण करता है वो शुद्ध लिखता है। और अक्सर क्या होते हैं, मातृभाषा होने के कारण खासकर हम उत्तर भारत के लोग जहाँ हिंदी भाषा बोली जाती है वहाँ पर अशुद्ध लेखन और अशुद्ध बोलन दोनों काम करते हैं हम। तो इसलिए हमें इस पे विशेष ध्यान देने की ज़रूरत है। क्यों? क्योंकि हम जैसा बोलते हैं अक्सर वैसा ही लिख देते हैं और ध्यान नहीं देते और फिर होती है दिक्कत। तो शब्दों में वर्तनी की अशुद्धि दो प्रकार की होती है, एक तो वर्ण संबंधी होती है और एक शब्द रचना संबंधी होती है, दो प्रकार की होती है। अब वर्णों से ही शब्द बनते हैं तो वर्ण संबंधी और ये कैसे है, अब इसको देख लेते हैं। वर्ण संबंधी अशुद्धियों को पुनः दो प्रकार में बांटा जाता है, एक तो स्वर मात्रा संबंधी और एक व्यंजन संबंधी अशुद्धियां। वर्ण दोनों ही है, स्वर भी व्यंजन है, वर्ण है और व्यंजन भी वर्ण है, तो ये भी आगे हमारी दो प्रकार की हो जाती है। अब देखिए क्या क्या है ये। अब इसमें क्या है, वर्ण संबंधी अशुद्धियों को एक तो स्वर मात्रा होगी, शब्दकोश में प्रयुक्त वर्णाक्रम संबंधी नियम। अब ये यहाँ पर शब्दकोश आ गया हमारा, ये हम वर्तनी का बहुत बड़ा चैप्टर है, वर्तनी का चैप्टर मैं एक अलग वीडियो में बनाऊंगी आपको, इसलिए मैंने यहाँ पे थोड़ी सी बात बताई है, वर्तनी को फिर करेंगे हम। तो लगभग लगभग मेरे पास 200 से 250 शब्द ऐसे हैं जो क्या है कि अशुद्ध लिखते हैं, अक्सर हम अशुद्ध बोलते हैं और पेपर में उन्हीं में से आते हैं। तो वो शब्दों को मैं अशुद्ध और शुद्ध दोनों लिख के आपसे शेयर करूंगी और उस पर फिर विचार विमर्श करूंगी, वो एक दूसरी वीडियो में बात करेंगे हम। अब बात कर लेते हैं थोड़ी सी हमारे वर्णों का ही पार्ट है, इसलिए यहाँ दे दिया मैंने ये शब्दकोश। शब्दकोश क्या होता है, इससे संबंधित प्रश्न कई बार आता है पेपर में। शब्दकोश में प्रयुक्त वर्णाक्रम संबंधी नियम क्या है, शब्दकोश में प्रयुक्त वर्णाक्रम नियम इस प्रकार, शब्दकोश में पहले स्वर, सबसे पहले तो स्वर रखे जाते हैं, उसके पश्चात व्यंजन रखे जाते हैं, जैसे कि हमारी वर्णमाला में है। लेकिन एक चीज है, ए बी सी डी में तो आप हम ऐसे छांट लेते हैं, ए के बाद बी, बी के बाद सी, सी, लेकिन हमारे शब्दकोश में, हिंदी के शब्दकोश में एक थोड़ा परिवर्तन है। इसमें जो अंग वाले जो है ना, जिसमें ये बिंदी लगती है, और इसके अलावा जो है ये, सॉरी, ये विसर्ग वाले जिसमें ये लगता है, ये दोनों सबसे पहले रखे जाएंगे। पहले अंग वाले रखे जाते हैं, फिर इस वाले रखे जाते हैं, और उसके बाद फिर हमारा ए शुरू होता है। ये ध्यान देना है हमने। शब्दकोश में अंग और विसर्ग स्वतंत्र वर्ण के रूप में प्रयोग होते हैं, यानी कि सबसे पहले रखे जाते हैं, लेकिन संयुक्त वर्णों के रूप में इन्हें अंग, आ, ई ई, ठ, उ, आ आदि के आगे पहले स्थान मिलता, जो जहाँ आएगा जिससे मिलके बनेगा वहीं पे स्थान मिलेगा उसको। जैसे कंग, यहाँ पर क ख ग, क का की की कु कु के कई को को कंग कह करते हैं हम। वैसे तो कंग जो था वो लास्ट में आना था, लेकिन शब्दकोश में कंग कह सबसे पहले आएगा, ये ध्यान देना है, ये विशेष ध्यान देने की जरूरत है। अगर हमें यह समझ आ गया तो हम जो है शब्दकोश में वर्णों को ना शब्दों को सही से व्यवस्थित कर पाएंगे हिंदी के शब्दकोश में। अब अगला देखिए, शब्दकोश में पूर्ण वर्ण के पश्चात, हाँ एक और ये भी है, पूरे वर्ण पहले सारे पूरे वर्ण आएंगे और उसके पश्चात संयुक्ता जो आधे वाले हैं, जैसे मान लो क का है ये तो पहले आएगा, जैसे हमने कहा कहा, ये कहा, और हमने एक लिखा क्या, तो इसमें ये क्या जो है आधे वर्ण वाला ये इस बाद में सबसे बाद में लिखा जाएगा। पहले क का की की कु कु के कई को कौ, अगर कौवा है मान लो हमारा तो ये वर्ण पहले आएगा और क्या है ये बाद में आएगा, ये ध्यान देना है। यानी कि आधे सबसे बाद में आते हैं जब हमारी पूरी क का की की पूरी हो लेती है तब, ठीक है, इस प्रकार चलता है। शब्दकोश में अक्षय त्रय ज्ञ का कोई अलग शब्द संग्रह नहीं है, क्योंकि ये जिस वर्ण से बने हैं उसी वर्ण के साथ आ जाएंगे, लास्ट में आएंगे, आधे आधे से बने हैं तो, तो इसलिए ये वहीं पे आते हैं। देखिए जैसे क प्लस श प्लस है से अक्षय बना है तो इसको हमें क वाले वर्णों में ही ढूंढने पड़ेगा। इसी प्रकार त्रय है वो तय वाले वर्णों में ढूंढने पड़ेगा, और जय जो है वो जय वाले वर्णों में ढूंढना पड़ेगा, श है वो श्रय वाले में, यानी कि संयुक्त तो अपने वर्णों के साथ ही लेकिन पीछे मिलेगा क्योंकि आधे वर्णों से बना है, ये ध्यान देना है। इस प्रकार अगला जो है हमारा वो क्या है, डैड है यण है ढ से कोई शब्द आरंभ नहीं होता, इसलिए स्वर स्वतंत्र रूप से शब्दकोश में नहीं मिलते, ये ध्यान देना। इससे तो फिर भी ना, इससे भी नहीं मिलता। ये जो पांचवें वर्ण है सारे, ये कुछ है ना जैनियों के वर्ण तो मिल जाते हैं ना ऐसे, अन्यथा हिंदी में जो ना वो कौन सी प्राकृत भाषा में मिलेंगे, हिंदी में नहीं मिलेंगे आपको। तो ये जो वर्ण है इनसे कोई भी हिंदी में शब्द शुरू नहीं होता, तो इसलिए आप इसको इनसे नहीं मिलेंगे। तो उम्मीद है कि आपको याद आ गए, ये समझ आ गए होंगे। शब्दकोश की एक आगे प्रश्नोत्तर करेंगे, उसमें प्रैक्टिस करवा दूंगी। तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जल्दी इनके प्रश्नोत्तर को लेके हाजिर होंगे, जिसमें सारी तरह के प्रश्नोत्तर डाले जाएंगे। तो एक बार फिर से आपका जो है जय हिंद जय भारत। वीडियो को देखते रहिए, लाइक करें और नए मित्र नए बंधु नए बच्चे सब्सक्राइब।